ये पूड़ी खाने में जितना टेस्टी, क्रिस्पी और खस्ता है, उससे कहीं ज़्यादा पौष्टिक भी है। तो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ कद्दू की खट्टी मीठी तीखी चटपटी फूली फूली मसाला पूरी, जो खाने में बहुत ही टेस्टी और चटपटा है और इसे बनाना बिल्कुल आसान। इसे आप सिर्फ 10 मिनट में बनाकर रेडी कर सकते हैं। इसमें आपको खट्टा, मीठा, तीखा, नमकीन, चटपटा सभी तरह का टेस्ट मिलेगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कद्दू की बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी मसाला पूरी। फ्रेंड्स, आपसे बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 इसे सब्सक्राइब अवश्य कर लें और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।
बनाने के
kaddu ki poori बनाने के लिए यहाँ पर मैंने 500 ग्राम कद्दू लिया है। तो सबसे पहले इसे लंबे लंबे पीस में काट लेते हैं। इसे इस तरह से लंबा लंबा काट लें तो इसे छीलने और इसके बीज निकालने में आसानी हो जाती है। अब इसके सारे बीज निकाल देंगे और जो बीच में पल्प है इसे भी निकाल देंगे और इसे छीलकर इसके सारे छिलके हटा देते हैं। अब यहाँ पर सारे कद्दू को छीलकर मैंने इसके छिलके और बीज निकाल दिए हैं। तो अब इसे बड़े-बड़े पीस में काट लेते हैं। इसे छोटा बड़ा जैसे पीस में चाहे काट लें, क्योंकि अभी इसे में बॉयल करना है। और ये देखिए, इसे मैंने इस तरह से बड़े-बड़े पीस में काट लिया है। तो इसी तरह से सारे कद्दू कट कर लेते हैं। अब यहाँ पर सारे कद्दू कट गए हैं तो अब इसे एक बाउल में डालेंगे और इसे 2-3 बार पानी से धोकर अच्छे से साफ़ कर लेंगे। सारे कद्दू अच्छे से क्लीन हो गए हैं तो अब लेंगे एक प्रेशर कुकर और इसमें सारे कद्दू के पीसेस डाल देते हैं। इसमें मैंने सारे कद्दू के पीसेस डाल दिए हैं। तो अब लेंगे थोड़ा सा गुड़, ये 20 से 25 ग्राम है। गुड़ आप कम ज़्यादा कर लें जितना मीठा करना चाहें। सारे गुड़ इसमें डाल देते हैं। इसे मैंने छोटे-छोटे पीस में तोड़ लिया है। अब इसमें आधा कप से भी कम पानी डालेंगे। अब इसे पैक करेंगे और बंद करके 2 से 3 सीटी लगा लेंगे। 3 सीटी में कद्दू अच्छे से पक जाएगा। बस इसे इतना ही कुक करना है जिससे कद्दू अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। तो अब इसमें 3 सीटी आ गया है तो अब हम गैस बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं। ठंडा हो गया है तो अब इसे खोल लेते हैं और इसे एक बाउल में निकाल लेते हैं। और ये देखिए, अभी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो बस अब इसे निकाल लेते हैं। अब एक मैसर लेंगे और इसे गरम-गरम ही मैश कर लेंगे, जिससे अच्छे से मैश हो जाए। इसमें लम ज़रा सा भी नहीं रहना चाहिए। आप इसे कटोरी या गिलास से भी मैश कर सकते हैं। अभी ये अच्छे से मैश हो गया है तो बस अब इसे इसी तरह से रख देते हैं। अब यहाँ पर एक बाउल में मैंने 2 कप गेहूं का आटा लिया है। तो अब इसमें कुछ मसाले ऐड कर लेते हैं। 1/4 चम्मच से भी कम हल्दी पाउडर डालेंगे और इसमें 1/4 टीस्पून गरम मसाला डालेंगे और 1/4 टीस्पून ही इसमें धनिया पाउडर डाल देते हैं। अब पूड़ी को खट्टा और चटपटा करने के लिए 1/4 चम्मच या फिर उससे ज़्यादा अमचूर पाउडर डाल देते हैं, इससे पूड़ी अच्छा चटपटा बनेगा। अब इसमें डालेंगे नमक, तो 1/4 टीस्पून नमक डाल देते हैं। बहुत ज़्यादा नमक नहीं डालना है क्योंकि इसमें हम गुड़ भी डाले हैं। अब इसमें 1/4 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे।
अब ये मैंने वन फोर्थ चम्मच से भी कम अजवाइन लिया है। इसे हाथ में लेकर इस तरह से क्रश करके डालेंगे तो इससे इसका टेस्ट और खुशबू दोनों ही बहुत अच्छा आएगा। अब सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, जिससे आटे में सारे मसाले अच्छे से मिल जाएं। अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है तो अब इसमें डालेंगे कद्दू का पेस्ट। जो मैंने कद्दू मैश करके रखा था, सारा कद्दू का पेस्ट इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करते हुए इसका आटा लगाएंगे। इसमें हमें पानी नहीं डालना है। कद्दू में इतना पानी होता है कि बिना पानी डाले ही इसे आसानी से गूंद लेंगे। अगर ज़रूरत पड़ी तो बस इसमें एक दो चम्मच पानी और डाल सकते हैं, या फिर अगर ये ज़्यादा गीला हो जाता है तो इसमें एक दो चम्मच आटा मिलाकर इसे सुखा लें। इसका आटा हमें थोड़ा टाइट ही लगाना है। और ये देखिए, बिना पानी डाले ही मैंने इसका आटा लगा के रेडी कर लिया है। इसे मैंने थोड़ा टाइट ही रखा है। ये देखिए, इस नॉर्मल पूड़ी के लिए आटा लगाते हैं, बिल्कुल उसी तरह से इसका भी आटा लगाएंगे थोड़ा टाइट। और ये देखिए, ये बिल्कुल स्मूथ और सॉफ्ट है और थोड़ा सा टाइट भी है। अब इसे इसी तरह से ढककर पाँच मिनट के लिए रख देते हैं। पाँच मिनट में आटा अच्छे से सेट हो जाएगा। आप चाहें तो इसे तुरंत भी बना सकते हैं। इसे रखे हुए पाँच मिनट हो गया है। तो अब इसमें से थोड़ा सा आटा लेंगे और एक बड़ी सी लोई बना लेंगे। अब इसे चकले पर रखकर थोड़ा सा लंबा कर लेंगे और इसकी छोटी छोटी लोइयाँ काट लेते हैं। आप जितना छोटा बड़ा मोटा पतला पूरियाँ बनाना चाहें उसी अकॉर्डिंग छोटा बड़ा लोई भी काट लें। अब इसे चकले पर रखकर थोड़ा सा गोला करेंगे और इसे चपटा कर लेंगे और इसे पेड़े की तरह बना लेंगे। और ये देखिए, अब बन गया। इसी तरह से सारे पेड़े हम बनाकर रेडी कर लेते हैं। और ये देखिए, अब हमारे इतने छोटे छोटे पेड़े बनकर रेडी हो गए हैं। तो अब इसे बेलकर इसकी पूरियाँ बना लेते हैं। अब इसमें से एक पेड़ा लेंगे और इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और इसकी पूरियाँ बेल लेंगे। हम सूखा आटा लगा रहे हैं, आप चाहें तो इसमें घी या फिर ऑयल लगाकर भी इसे बेल सकते हैं। और ये देखिए, अब पूरी हमारा बनके रेडी हो गया है। और इसकी थिकनेस देखिए, इसे मैंने थोड़ा मोटा ही रखा है। अगर पूरियाँ थोड़ा मोटी रहती हैं तो बहुत अच्छी फूलती हैं। अब इसी तरह से हम और भी पूरियाँ बेल लेते हैं। अगर आपसे इस तरह से गोला पूरी नहीं बनता है तो आप पूरी को थोड़ा बड़ा बेल लें। उसके बाद एक ग्लास या फिर कटोरी से इसे काट लें तो आपकी पूरी बिल्कुल गोली बनेगी। और ये देखिए, इतना पूरी मैंने बेल कर रेडी कर लिया है। तो अब इसे फ्राई कर लेते हैं। अब यहाँ पर मैंने गैस पर एक पैन में ऑयल गर्म होने के लिए पहले से रख दिया था। तेल अच्छे से गर्म हो गया है। हम इसमें आटे का एक छोटा सा टुकड़ा डालेंगे और इसे फ्राई करके निकाल लेंगे। जब तक ये होगा तब तक तेल भी अच्छे से गर्म हो जाएगा। पूरी या पकौड़े बनाते समय गैस को बिल्कुल हाई फ्लेम पर ही रखें। अब इसमें पूरियाँ डाल देंगे और इसे 10 सेकंड तक इसी तरह छोड़ देंगे। अब इसे पलट से हल्का सा प्रेस करेंगे और ये देखिए, अब ये धीरे धीरे फूलने लगा है। तो अब इसे धीरे से पलट देंगे और इसी में एक पूरी और भी डाल देते हैं। इसे भी हल्का सा प्रेस करेंगे और ये देखिए, ये भी अब अच्छे से फूलने लगा है। तो अब इसे भी धीरे से पलट देते हैं। तो अब इसी में और भी पूरी डाल देते हैं। इसे बिल्कुल किनारे से डालिएगा, बीच में डालेंगे तो जल जाएंगे।
तो पूरियाँ बिल्कुल किनारे से डालें तो सही रहता है। अब जो हो गया है उसे निकालते जाएंगे और इसी तरह से और भी पूरियाँ इसमें डालते जाएंगे और फ्राई कर लेंगे। अब ये दोनों तरफ अच्छा क्रिस्पी हो गया है तो अब इसे निकाल लेते हैं और, और जो बाकी बचा हुआ है इसे पलट देंगे और इसे भी अच्छा क्रिस्पी और गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए अब ये चारों पूरियाँ अच्छे से पक गई हैं तो इसे हम एक एक करके निकाल लेते हैं और इसी में एक एक करके और भी पूरियाँ डालते जाएंगे और इसे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करते जाएंगे।
अब कद्दू की गर्मा गर्म खट्टी मीठी मसाला पूरी सर्व के लिए रेडी है। ये बहुत ही टेस्टी और चटपटा बना है। आप इसे टोमेटो सॉस, चिली सॉस, सब्जी, रायता किसी के भी साथ खाएं, बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप इसे एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई करें। अब मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कितना क्रिस्पी और फूला फूला बना है। आप इसे बनाकर खाएं और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने इसे कैसे बनाया। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए thank you.